Hi friends, welcome again to my YouTube channel Movie Time. दोस्तों, मुझे ये बात आपको बताने में बेहद खुशी महसूस हो रही है कि आफ्टर ऑल हमारे और आपके फेवरेट हीरो mithun chakraborty ने मेरे एक ऐसे सपने को पूरा कर दिया जिस सपने को मैं मिथुन की पहली फिल्म देखने के बाद कहीं ना कहीं दिल में दबाए बैठी थी। तो आज की वीडियो में मैं खुलकर आपसे इस सपने के बारे में बात करने वाली हूँ। तो चलिए गाइस, लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों, आप सभी को मैं बताना चाहूंगी कि मैं mithun sir की इतनी बड़ी फैन उनकी एक फिल्म देखने के बाद बनी थी जिसे मैंने अपने पेरेंट्स के साथ टीवी पर देखी थी। इस फिल्म का नाम मैं आपको अपने किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगी और तब से लेकर आज तक मैं लगभग पंद्रह बार इस फिल्म को देख चुकी हूँ। इस फिल्म में मिथुन का लुक, मिथुन की कमाल की एक्टिंग और उनके हेयर स्टाइल, यानी फिल्म में उनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस मेरे दिल में पूरी तरह से रच बस गई थी और तभी से मैं मिथुन से जुड़े कोई भी अपडेट्स या न्यूज़ किसी भी मैगजीन या पेपर में देखती थी तो उसकी कटिंग अपने पास संभाल करके रख लेती थी। हालांकि उस समय मुझे ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि कभी ये सारी चीज़ें मेरे काम भी आ सकती है, मगर फिर वक्त गुजरने के साथ मैं यूट्यूब पर काफ़ी सारे लोगों को mithun sir के वीडियो बनाते हुए देखा करती थी और उन सभी के इतने सारे व्यूज़ को लेकर के मैं एक्साइटेड थी और मेरे मन में भी mithun sir को लेकर हमेशा से ये सपना रहा कि मैं mithun sir पर एट्रीब्यूट के तौर पर कम से कम एक चैनल बनाकर उसमें केवल मिथुन के ही हंड्रेड वीडियो जरूर बनाऊं। हालांकि यूट्यूबर बनने का मेरा पहले से ही सपना था और इससे पहले भी कई बार Bollywood से रिलेटेड अदर कंटेंट्स के बारे में मैं वीडियो बना चुकी थी, मगर उससे मुझे कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया था। वैसे मैं बताना चाहूंगी कि मैं mithun sir के बारे में हमेशा से थोड़ा कंफ्यूज रहती थी कि शायद अब के टाइम में मिथुन के वीडियो पर मुझे इतने सारे व्यूज ना मिल पाए जितना मुझे अपने सपने को पूरा करने के लिए ज़रूरत है। लेकिन फिर मैंने डरते डरते मिथुन पर अपनी एक पहली वीडियो बनाकर जब डाली तो मुझे उसका रिजल्ट ये मिला कि वो वीडियो मेरी बाकी सारी वीडियो से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद किया और उस पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आए और तब जाकर के मुझे रियलाइज़ होने लगा कि कहीं ना कहीं से आज भी मिथुन को पसंद करने वाले और चाहने वाले मेरे जैसे बहुत सारे लोग मौजूद हैं। और तब से मैंने mithun sir से जुड़ी छोटी बड़ी खबरों के बारे में वीडियो बनाना शुरू किया और आप सभी ने मेरा साथ दिया। मैं आपके लिए भी दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरे चैनल को और मेरे वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद किया और यकीनन मेरे इस ड्रीम के पीछे कहीं ना कहीं से कुछ अर्निंग करना भी एक स्ट्रॉन्ग रीज़न था जो कि आप सबने और mithun sir ने मिलकर के पूरा कर दिया है। आज मैं प्राउड के साथ ये कह सकती हूँ कि मेरा चैनल मोनेटाइज भी है और मुझे इससे एक अच्छी इनकम भी आ रही है। मुझे अभी आप सबके आशीर्वाद और दुआओं की ज़रूरत है कि आगे चलकर के भी मैं इसी तरह से आपकी सेवाएं करती रहूं। हालांकि इन हंड्रेड वीडियो के बाद एक चेंज आप लोगों को ये देखने को मिल सकता है कि अब आप मेरे चैनल में मिथुन के अलावा दूसरे एक्टर्स के बारे में भी अपडेट देख सकते हैं। तो finally Mithun sir, I love and respect you very much and I love all of my subscribers and viewers. Guys, अगर आप मेरी इमोशनल स्टोरी के बारे में जानकर मुझसे कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बोल सकते हैं। Thank you very much.